इस वीडियो में आपको बताऊँगी 32 साइज़ का गोल कट बेल्ट ब्लाउज कैसे देखिए, मेरे पास काफ़ी कमेंट आ रहे हैं, फेसबुक पर भी आ रहे हैं और यूट्यूब पर भी आ रहे हैं कि 32 साइज़ का गोल कट में ब्लाउज़ की Cutting बताएँ। तो इस वीडियो में आपको ब्लाउज़ की Cutting बता रही हूँ, जो कि पेपर पर बता रही हूँ, और आप इसी डार्ट को रख के कपड़े पे भी कट कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको ब्लाउज़ की लंबाई लेनी है। जैसे कि देखिए, यहाँ से ये आपका कपड़ा है। अब कपड़ा समझिए, मैंने यहाँ से एक कोने से रख लिया है। तो सबसे पहले हम अपने ब्लाउज़ की लंबाई ले लेंगे। जो भी आपके ब्लाउज़ की लंबाई हो, जैसे कि हमारे ब्लाउज़ की लंबाई है चौदह इंच, तो यहाँ पे हम चौदह इंच पे एक मार्किंग कर लेंगे और इसमें हम एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे, क्योंकि हमारा जो सिलाई मार्जिन रहेगा शोल्डर पे भी आधा इंच जाएगा और आधा इंच जो हम बेल्ट को अटैच करेंगे उसमें जाएगा। तो आपको लंबाई लेनी है पंद्रह इंच। तो पंद्रह इंच पे आप एक मार्किंग कर, तो देखिए ये लंबाई की हमारी मार्किंग हो चुकी है पंद्रह इंच पर। अभी हम ले लेते हैं अपने शोल्डर। तो देखिए इसका शोल्डर जो है 11 इंच है, तो 5.5 इंच आएगा। यहाँ पर मैंने 5.5 इंच ले लिया। और देखिए इसकी जो लंबाई ले रहे हैं हम मुड्डे की साढ़े पाँच इंच ले। अभी जो इसका फोर्थ भाग रहेगा 32 का, तो देखिए तैयार में आएगा ये 8 इंच। तो यहाँ पे 8 इंच पे एक डॉट लगा लेंगे और दो इंच का हम मार्जिन लेते हैं, कोई भी साइज़ का बनाते हैं दो इंच का मार्जिन ले लें। तो यहाँ पे हम 10 इंच पे मार्किंग कर लेंगे। तो ये हमारा चेस्ट है, हमने 10 इंच ले लिया है क्योंकि दो इंच मार्जिन है। अभी जो है यहाँ पे मार्जिन लिया है और जो ये लाइन है इसकी मार्किंग कर ले। देखिए इसकी ये मार्किंग हो जो तैयार साइज़ है वो हमारा ये साइज़ रहेगा और ये हमारा दो इंच का मार्जिन रहेगा। अभी जो मुड्डे की गुलाई देनी है उसके कर, जैसे कि हम बैक साइड का कट कर रहे हैं तो 1.5 इंच देते हैं, लेकिन ये फ्रंट है तो साथ में ही हम एक्स्ट्रा Cutting कर देते हैं, तो एक इंच पर मार्किंग कर लेंगे और एक इंच से इसकी हम गुलाई करना शुरू कर देंगे। आपको अभी अलग से इसकी एक्स्ट्रा Cutting करने की ज़रूरत नहीं है। अभी नेक ले लेते हैं। तो देखिए शोल्डर से 2.5 इंच ले रही हूँ और इसकी जो गहराई है आप अपने साइज़ के अनुसार ले सकते हैं। जैसे कि मैं इसकी जो गहराई ले रही हूँ सिक्स इंच ले रही हूँ, आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। अभी इसकी शेप दे दें, कोई भी आप इसमें शेप दे सकते हैं। तो शोल्डर से सेम रहेगा, नीचे से हल्का सा ब्रॉड कर देंगे तो इसकी जो पहनने के बाद जो फिनिशिंग आती है बहुत ही अच्छी आ जाती है, नीचे से थोड़ा सा ब्रॉड रहेगा। तो यहाँ पे भी आप इसको डार्क कर लें। देखिए ये हमारा नेक हो गया, ये शोल्डर, और अभी हम यहाँ पे जैसे ये पेपर को हम यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं सीधे। अभी हम निकालते हैं कप साइज। तो देखिए शोल्डर से इस तरीके से लेंगे तो हमारे जो ब्लाउज़ का कप साइज है वो साढ़े ग्यारह इंच है। तो यहाँ पे साढ़े ग्यारह इंच पे एक डॉट लगा लेंगे और एक इंच का इसमें मार्जिन लेंगे। जैसे मैंने बताया था यहाँ पे भी stitching में जाएगा, शोल्डर पे भी। तो हम साढ़े बारह इंच ले लेते हैं। साढ़े बारह इंच पे भी एक मार्किंग कर लेंगे।
तो देखिए ये हमारी बेल्ट रहेगी नीचे वाली और ये रहेगा हमारा कप साइज़। अभी यहाँ से हम इसकी शेप देना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से जो हमने लाइन ड्रॉ की है उससे 1.5 इंच ऊपर की तरफ जाएंगे और सेम हम जाएंगे अभी मुड्डे की तरफ। तो मुड्डे की तरफ पे 1.5 इंच ही लेंगे यहाँ पर। अभी जो ये 1.5 इंच यहाँ पे लिया है, यहाँ पे लिया है, अब इसकी शेप दे देते हैं। तो इस तरीके से इसकी पहले डॉट लगा लेंगे और यहाँ से इस तरीके से लगाते हुए लाएँ। देखिए ये डॉट हमारी इस तरीके से आ जाएंगे। अभी इसको आप डार्क लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से इसकी शेप आ जाएगी। अभी हम इसमें प्लेट की मार्किंग कर लेते हैं। तो देखिए जो ये हमने स्टेट है जहाँ पे हमारे ये हुक्स आएंगे, यहाँ से हम इस तरीके से 4.5 इंच पे एक डॉट लगा लेंगे और इसमें प्लेट जो है 2 इंच की लेंगे। तो 4.5 इंच जो लिया है, एक डॉट यहाँ पे और इसके बाद एक डॉट 2 इंच पे। अभी 2 इंच के बीचों बीच 1 इंच पे मार्किंग कर लेंगे और जो प्लेट की लंबाई लेंगे वो 3 इंच लंबी लेंगे। तो जो हमने इस तरीके से मार्किंग की है, यहाँ पे एक लाइन 3 इंच तक ड्रॉ कर लेते हैं। अभी जो हमने एक एक इंच 2 इंच की जो प्लेट ली है तो एक एक इंच दोनों साइड में आएगा, दोनों साइडों में भी इस तरीके की मार्किंग कर लेंगे। इस तरीके का ये आपका ड्राफ्ट रहेगा यहाँ पे। अभी हम जो प्लेट मुड्डे की तरफ डालेंगे और एक प्लेट जो गोल कट ब्लाउज रहेगा इसमें ओनली 3 ही प्लेट आती है, इसमें 4 प्लेट नहीं आती। मेरे पास काफ़ी कमेंट आ रहा है कि इसमें 4 प्लेट डालो, 4 प्लेट नहीं आएंगी क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे जो हम Cutting करेंगे तो एक सिलाई हमारी यहाँ पे आ जाएगी, तो यहाँ पे तो हमको प्लेट डालने की ज़रूरत ही नहीं है। तो हमारा यहाँ पर 1.5 इंच बचेगा, इसमें से हमारा सिलाई मार्जिन चला जाएगा इधर भी इधर भी, तो प्लेट कहाँ से आएगा। तो इसमें ओनली 3 प्लेट ही आती हैं। तो अभी देखिए एक हुक पट्टी साइड से भी डाल देते हैं। यहाँ से जो गुलाई दी है वहाँ से 2 इंच ले लेंगे, 2 इंच से लेके 2.5 इंच लंबी प्लेट डाल देंगे और ये प्लेट ज़्यादा नहीं रहेगी, पतली सी प्लेट रहेगी। देखिए इस तरीके से एक प्लेट डालेंगे मुड्डे की तरफ से। तो यहाँ पे इन दोनों प्लेटों के बीच में इस तरीके से इंची टेप को रख लेंगे और यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे 4.5 इंच लंबी ये प्लेट आ जाएगी हमारी। तो जो ये 3 प्लेट है हमारी कुछ देखिए इस तरीके से आएगा। जो इसका कप साइज आता है काफ़ी अच्छा आता है और फिटिंग बहुत अच्छी लगती है पहनने के बाद। देखिए इसकी मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अभी इसी ड्राफ्ट पे हम इसको कट कर लेते हैं। ये हमारा कप साइज तैयार हो गया है। अभी देखिए जो बेल्ट है हमने यहाँ पे तो एक्स्ट्रा मार्जिन ले लिया। अभी यहाँ पे जब कमर में फिनिशिंग देंगे आप, जो ये कमर है इसकी फिनिशिंग देंगे तो इसमें हमने एक्स्ट्रा नहीं लिया, सिर्फ आधा इंची एक्स्ट्रा लिया, तो उतने से तो फिनिशिंग नहीं आएगी। तो उसके लिए आप इसमें 1 इंच और एक्स्ट्रा ले सकते हैं। 1 इंच पे और मार्किंग कर देंगे तो आपको इसमें अलग से फिर पट्टी लगाने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है, इसी की आप फिनिशिंग दे सकते हैं। अगर कपड़ा कम है तो आप सेम मार्किंग पे कट कर लें, फिर अलग से जो कपड़ा लगा के फिर उसकी फिनिशिंग देनी है।
देखिए, ये हमारा ड्राफ्ट एकदम कंप्लीट हो गया है। देखिए तो देखिए ड्राफ्ट हमारा कंप्लीट हो गया है। इसी ड्राफ्ट को रख के आप कपड़े पे कट कर लें। और सिलाई के वीडियो मैंने काफ़ी अपलोड किए हैं। मेथड सिलाई का सेम है, साइज़ कोई भी देखिए, जब आप इसकी प्लेट डाल देंगे तो देखिए इतना अच्छा सा यहाँ पे कप आ जाएगा। और ये जो पार्ट है यहाँ से हमारी ये सिलाई स्टार्ट होगी और यहाँ तक देखिए। तो आप इस आसान तरीके से 32 साइज़ का Round cut belt blouse cut कर सकते हैं। आप इस आसान तरीके से ये बेल्ट ब्लाउज Cutting इस वीडियो में आपको बताऊँगी गोल कट ब्लाउज कैसे बना। देखिए, मेरे पास काफ़ी कमेंट आ रहे हैं कि 34 साइज़ का Round Cut belt ब्लाउज की Cutting के बारे में बताएँ। तो देखिए, मैं पेपर पर ड्राफ्ट बता रही हूँ और इसी ड्राफ्ट को रख के आप कपड़े पर कट कर सकते हैं। तो करते हैं। सबसे पहले आप अपना शोल्डर ले लें। जैसे कि शोल्डर हमारा 5.5 इंच है तो यहाँ पे 5.5 इंच ले लेंगे। मुड्डे 5.5 इंच, जो भी आपका साइज़ है उस हिसाब से आप ले सकते हैं। इसके बाद हम लेंगे अपने ब्लाउज़ की लंबाई। तो देखिए, हमारे ब्लाउज़ की लंबाई 15 इंच है और एक इंच एक्स्ट्रा ले रहे हैं तो 16 इंच ले लेंगे। तो 16 इंच का ही मैंने ये पेपर ले लिया है। अभी लेते हैं हम चेस्ट। तो देखिए, चेस्ट का जब हम तैयार करेंगे तो फोर्थ भाग आएगा 8.5 और दो इंच का मार्जिन ले लेंगे। अभी यहाँ पर इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं। तो देखिए, ये हमारा चेस्ट का लाइन है और अभी नीचे तक हम अपना एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे और दो इंच का जो मार्जिन लिया है इसको भी ड्रॉ कर लेते हैं। देखिए, इस तरीके से। और नीचे हमारी जो लंबाई है सिक्सटीन इंच, ये भी ले लेते हैं। अभी हम लेते हैं मुड्डे। तो मुड्डे की देखिए इस तरीके से क्रॉस में बैक साइड के हिसाब से लेंगे तो डेढ़ इंच लेना है, लेकिन फ्रंट है हम एक साथ ही ले लेते हैं एक इंच ही, तो इसी की शेप आ जाएगी। की गुलाई कर देते हैं। तो देखिए इस तरीके से अब यहाँ से थोड़ा सा इस तरीके से लेते हुए आए, तो इसकी गुलाई जो है इसके साथ ही यहाँ पर इस तरीके से चली जाए, इस तरीके। अभी हम ले लेते हैं अपना कप साइज। तो देखिए हमारा जो कप साइज है वो 12 इंच है। 12 इंच और एक इंच प्लस कर देंगे तो हम 13 इंच ले रहे हैं। 13 इंच पे एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ये 13 इंच पे भी लाइन ड्रॉ कर लिया। अभी नेक ले लेते हैं। शोल्डर से 2.5 इंच ले रही हूँ। गहराई जो मैं ले रही हूँ आप इससे कम ज़्यादा ले सकते हैं। जैसे मैंने सवा छः इंच ले लिया है और इस तरीके से बॉक्स बना देंगे। इसकी शेप दे देते हैं। मैं राउंड ही दे रही हूँ तो इस तरीके से इसकी शेप आ जाएगी। अभी हम इसकी गुलाई करते हैं। तो देखिए गुलाई आपको यहाँ से 1.5 इंच जो हमारा हुक पट्टी सेंटर है यहाँ से, और देखिए 1.5 इंच ही हम दे देंगे मुड्डे की तरफ से, जो साइड फिटिंग रहेगी वहाँ पे। अभी इसकी हम यहाँ पे डॉट डॉट लगाते हुए इसकी शेप देने वाले हैं। देखिए इसकी शेप बराबर से आ चुकी है। इसको हम इस तरीके से अपनी तरफ फोल्ड कर लेते हैं और यहाँ पे अभी इसको डार्क कर देते हैं सेम लाइन को।
देखिए, ये हमारी अच्छे से शेप आ चुकी है इसकी राउंड। तो इसका देखिए इस तरीके से कुछ ड्राफ्ट रहेगा। अभी हम प्लेट की मार्किंग कर लेते हैं। तो इस तरीके से हम इंची टेप को रख लेंगे और यहाँ पे पौने पाँच इंच एक मार्किंग कर देंगे और दो इंच की इसमें प्लेट डालेंगे। दो इंच के बीचों बीच में एक इंच पे मार्किंग कर लेंगे और जो प्लेट की लंबाई लेंगे वो हम तीन इंच लेंगे। तीन इंच पर डॉट लगा लिया। अब स्केल से हम मार्किंग कर देते हैं प्लेट और इस साइड में भी सेम इस साइड। तो जो ये प्लेट है हमारी, ये दो इंच की प्लेट है और तीन इंच की इसकी लंबाई है प्लेट की। अभी एक प्लेट डालेंगे हम मुड्डे की तरफ इस तरीके से, एक प्लेट डालेंगे हम सेंटर पॉइंट की तरफ से। तो इस तरीके से टेप को रख लेंगे और यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये प्लेट हमारी ज़्यादा चौड़ी नहीं रहेगी, सिर्फ आधा इंच की रहेगी इस तरीके से। अभी एक प्लेट आएगी मुड्डे की तरफ से, तो स्केल को हम यहाँ पर रख लेते हैं और इस तरीके से यहाँ पर मार्किंग कर लेते हैं। तो देखिए एक मार्किंग हमारी यहाँ पे हो चुकी है मुड्डे की तरफ और इस ये भी आधा इंच की मार्किंग रहेगी इस तरीके से। तो ये तीनों प्लेट हमारी यहाँ पे इस तरीके से आ जाएंगी। तो ये जो ड्राफ्ट है इसी ड्राफ्ट पे इसको कट कर लेते हैं। तो देखिए ये प्लेट भी हमारी इस तरीके से आ जाएंगी और देखिए ये Cutting भी कंप्लीट हो चुकी है। और इसी तरीके से आप बैक पार्ट भी नॉर्मल जैसे कट करते हैं वैसे नॉर्मल Cutting कर लें। और stitching के मैंने काफ़ी वीडियो अपलोड करे हैं, तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो आप इस आसान तरीके से ये गोल कट ब्लाउज बना सकते हैं। मेथड सेम रहेगा, साइज कोई भी सही।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.